हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपके जो असाइनमेंट सबमिशन की Last Date है उसे आगे भी एक्सटेंड किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। तो दोस्तों आइए बिना देरी करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि अभी के लिए जो आपके असाइनमेंट सबमिशन की Last Date है वो 31 मार्च है, क्योंकि जून 2024 एग्जाम के लिए आपके जो असाइनमेंट सबमिशन की Last Date है वो 31 मार्च है। IGNOU में दो सेशन में असाइनमेंट सबमिट होते हैं, एक जून और एक दिसंबर। अभी आपके जून सेशन के लिए असाइनमेंट सबमिट हो रहे हैं जिसके लिए 31 मार्च Last Date है, और दिसंबर सेशन के लिए असाइनमेंट जो है वो 30 सितंबर तक सबमिट होते हैं। ऐसे में स्टूडेंट्स का कहना है कि असाइनमेंट की जो Last Date है उसे 31 मार्च तक एक्सटेंड किया जाएगा या नहीं, और अगर किया जाएगा तो कब किया जाएगा, और इसका क्या कारण है कि Last Date Extend होगी ही। तो सबसे पहला रीज़न तो ये है कि आपके जो असाइनमेंट की Last Date है वो एक्सटेंड होगी और कितने दिनों के लिए होगी। तो सबसे पहला रीज़न आप यहाँ पर देख सकते हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं कि आपके जो प्रोजेक्ट हैं वो आपके यहाँ पर, जैसा कि आप यहाँ पर Last Date देखेंगे कि आपके जो प्रोजेक्ट सबमिशन की Last Date है वो 31 मई है। कहने का मतलब ये है, और जब आपके असाइनमेंट सबमिट होते हैं तो उसकी Last Date और प्रोजेक्ट की Last Date लगभग सेम रहती है, और यहाँ पर 31 मई Last Date दी गई है। कहने का मतलब ये है कि आपके असाइनमेंट 31 मई तक भी सबमिट हो सकते हैं, पर अभी के लिए जो Last Date है उसे 31 मई तक तो नहीं, पर इसे 30 अप्रैल तक जरूर एक्सटेंड किया जाएगा। और इसका दूसरा कारण ये भी है कि आपके जो exam Form है, जैसा कि आप जानते हैं कि आपके जो exam Form है उसकी Last Date यहाँ पर आपको दी गई है कि exam Form की Last Date जो है वो विद लेट फाइन 30 अप्रैल है, और आपके exam Form और आपके असाइनमेंट दोनों एक साथ आपके होते हैं, इसलिए जहां तक आपके exam Form की डेट होती है वहीं आपके असाइनमेंट भी सबमिट होते हैं। तो पहले दो कारण तो यही हो गए कि आपके प्रोजेक्ट की Last Date 31 मई है, और दूसरा कारण ये है कि आपके जो exam Form है उसकी Last Date 30 अप्रैल है विद लेट फाइन, इसलिए आपके असाइनमेंट की जो Last Date है वो 100% 30 अप्रैल तक एक्सटेंड की जाएगी। और इसका तीसरा और सबसे इम्पोर्टेंट कारण ये भी एक्सटेंड होने का कि आपके जितने भी क्वेश्चन पेपर हैं IGNOU के असाइनमेंट के, उसमें लगभग आधे से ज़्यादा क्वेश्चन पेपर पे जो Last Date है वो 30 अप्रैल दी गई है, इसलिए आपके जो असाइनमेंट सबमिशन की Last Date है उसे 100% एक्सटेंड किया जाएगा। हर बार ये Last Date 31 मार्च ही होती है, पर लगभग सभी सेशन में इस Last Date को पहले 15 अप्रैल, फिर 30 अप्रैल, इसके बाद 15 मई तक लगभग एक्सटेंड किया जाता है। इसलिए अगर आपके असाइनमेंट नहीं बने तो आप आराम से अपने असाइनमेंट अप्रैल मंथ में बनाकर 30 अप्रैल तक सबमिट करवा सकते हैं। अब बात करें कि Last Date Extend होगी पर होगी कब, इसका नोटिस कब आएगा। तो अभी से स्टूडेंट्स का कहना था कि Last Date Extend होने का कोई नोटिस नहीं है, नोटिस कहाँ पर है। तो ये जो नोटिस है आपका वो अभी रिलीज नहीं हुआ, क्योंकि अभी क्योंकि अभी के लिए जो Last Date है वो 31 मार्च है और जब 31 मार्च Last Date एंड हो जाएगी तो इसके एक या दो दिन बाद आपका जो नोटिस है वो रिलीज कर दिया जाता है। वही आपका 1 अप्रैल को इवनिंग में या 2 अप्रैल की मॉर्निंग में आपका नोटिस रिलीज कर दिया जाएगा कि आपके असाइनमेंट सबमिशन की जो Last Date है वो Extend हो गई है। इसलिए आप वेट करें, बाकी आपके जो असाइनमेंट सबमिशन की Last Date है उसे 101% Extend किया जाएगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।